नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं मधुबाला आपके साथ। लोकसभा चुनाव 2024 की लड़ाई बिहार में इस बार बेहद दिलचस्प है। आपको बता दूं, एनडीए और महागठबंधन में इस बार लड़ाई है और सिर्फ ये दोनों में ही नहीं लड़ाई है। इस बार एक और दिलचस्प बात आपको बता दूं कि Lalu Prasad yadav की दोनों बेटी misa bharti जो पाटलिपुत्र से चुनाव लड़ रही हैं और वहीं rohini acharya Saran से चुनाव लड़ रही हैं। तो काफी चर्चाओं में ये दोनों बहनें हैं और काफी आपको ये भी बता दूं कि काफी बातचीत हो रही है इस बार लोकसभा चुनाव को लेकर। तो आखिर rohini acharya और misa bharti का नाम क्यों पड़ा, ये भी चर्चाओं में सवाल उठ रहा है कि आखिर Lalu Prasad yadav अपनी बेटियों का ये नाम क्यों रखा है। तो आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। लोकसभा चुनाव 2024 में इस बार बिहार की लड़ाई बेहद दिलचस्प है। बिहार में एनडीए बनाम इंडिया गठबंधन की लड़ाई है। इस बार के चुनाव में Lalu Prasad yadav की बेटी misa bharti और rohini acharya चर्चाओं में है। चर्चा में रहने की सबसे बड़ी वजह है उनका चुनावी मैदान में होना नहीं बल्कि उनका नाम है। मतलब ये कि Lalu Prasad yadav की बेटी misa bharti और rohini acharya अपने नाम को लेकर इस बार के चुनाव में सबसे ज्यादा चर्चाओं में है। misa bharti और rohini acharya के चुनाव लड़ने की घोषणा होने के बाद से ही सोशल मीडिया से लेकर तमाम प्लेटफॉर्म पर उनके नाम को लेकर चर्चाएं हैं। misa bharti और rohini acharya का आखिर यही नाम क्यों पड़ा, इसे लेकर कई तरह की कहानियां अब सोशल मीडिया पर गढ़ी जा रही है। जी हां, आपको बता दूं, लेकिन अगर हकीकत में देखें तो Lalu Prasad yadav की दोनों बेटियों का नाम रखे जाने की कहानी बेहद फिल्मी है। चलिए आज हम आपको misa bharti और rohini acharya का नाम आखिर पड़ा कैसे, इसे लेकर वो कहानी बताने जा रहे हैं जो कम ही लोगों को पता होगा। साल 1976 का था जब पूरे देश में आपातकाल इमरजेंसी लागू था और कई बड़े नेताओं को उस समय की सरकार ने जेल में डाल दिया था। इमरजेंसी में जिस कानून के तहत सरकार का विरोध कर रहे नेताओं और कार्यकर्ताओं को जेल में डाला गया था, उसे maintenance of internal security act MISA के नाम से जाना जाता था। इमरजेंसी के दौरान जेल जाने वाले नेताओं ने Lalu Prasad yadav भी शामिल थे। Lalu Prasad yadav जेपी के साथ मिलकर उस दौरान कांग्रेस का विरोध कर रहे थे। अब बात अगर rohini acharya की करें तो उनका नाम रखे जाने की कहानी तो और भी दिलचस्प है। साल था 1980 का, जब Lalu Prasad yadav की पत्नी राबड़ी देवी एक बार फिर मां बनने वाली थी। डिलीवरी से ठीक पहले कुछ जटिलताओं की वजह से यह तय हुआ था कि राबड़ी देवी का ऑपरेशन करना पड़ेगा। कहा जाता है कि उस समय ऑपरेशन की बात सुनकर Lalu Prasad yadav घबरा गए थे। आनन फानन में उस समय पटना की मशहूर महिला डॉक्टर कमला आचार्य से संपर्क साधा गया। कमला आचार्य ने अब राबड़ी देवी का सफल ऑपरेशन किया। ऑपरेशन पूरा होने के बाद जब डॉक्टर को उनकी फीस देने की बात आई तो कहा जाता है कि कमला आचार्य ने फीस लेने से मना कर दिया था।
कहा जाता है कि जिस समय Lalu Prasad yadav की दूसरी बेटी का जन्म हुआ, उस दौरान रोहिणी नक्षत्र चल रहा था। ऐसे में Lalu Prasad yadav ने अपनी इस बेटी का नाम रोहिणी रखा। सरनेम से लेकर पहले ही कमला आचार्य से बात हुई थी, लेकिन Lalu Prasad yadav ने अपनी बेटी का सरनेम आचार्य रखा। इस तरह से रोहिणी का नाम rohini acharya पड़ गया। आपको बता दें, इस बार के चुनाव में misa bharti पाटलिपुत्र से मैदान में है, जबकि उनकी छोटी बहन rohini acharya पिता Lalu Prasad yadav के गढ़ रहे सारण से चुनावी मैदान में। पाटलिपुत्र से misa bharti के सामने इस बार रामकृपाल यादव की चुनौती है, जबकि सारण से rohini acharya के सामने बीजेपी के राजीव प्रताप रूडी मैदान में है। तो जैसा कि आपने सुना, Lalu Prasad yadav की दोनों बेटियां मैदान में उतर चुकी हैं और काफी दिलचस्प इस बार का लोकसभा चुनाव देखने को मिल रहा है। आपको ये भी बता दूं कि Lalu Prasad yadav की दोनों बेटियां का नाम क्यों पड़ा, ये तो मैंने वीडियो में आप लोगों को बताया ही है। और आपको साथ साथ ये भी बता दूं कि राजीव प्रताप रूडी के साथ rohini acharya का टक्कर देखने को मिल रहा है, वहीं रामकृपाल यादव के साथ misa bharti का टक्कर देखने को मिल रहा है। और मैदान में दोनों तरफ के लोग काफी लगे हुए हैं, काफी जनसभाएं कर रहे हैं, काफी लोगों से मिल रहे हैं। यहाँ तक आपको ये भी बता दूं कि rohini acharya भी लगातार चुनावी मैदान में उतरी हुई है, Lalu Prasad yadav भी साथ में रह रहे हैं। तो अब तो देखना होगा चुनाव के बाद ही कि आखिर किसकी जीत और किसकी हार होती है। बाकी इस खबर में इतना ही, फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही। और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ek news24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube channel ek news24 को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारे फेसबुक पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।